Hello friends, how much is that? आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की अनालिसिस में बाजार फिर से वही पैटर्न पर चला जिस पैटर्न पर हमने एकस्पेक्ट किया था कल सतरह अपचास की क्लोसिंग थी कला सतरह अज़ार अज़ार सटिस कासपर सी क्लोसिंग है अगर आप रिवाइंड खेलना है ना बिल्कुल कम्प्रीट यूटर खेलना है तो 17,500 के उपर में ही बाइंग देखने को भी वहीं पर लगता है institutional investors वहाँ पर दुबारा से आएंगा smart players वहाँ से फिर से बाजार में बाइंग करते हुए दिखाई देंगा यहाँ पर बाजार ने फिर से बिल्कुल exactly उसी लेवल को mark किया जैसे आपके सामने मैंने इसको mark किया है और एक range दिखाई दे रही है बजार उपर में 17,300 के आसपास जाता है नीचे में वापस से 17,000 के level को touch करने की कोशिश करता है आज भी दिन बर यही रहा तो यहाँ पर बिसिकलिए आपके strategy फिर से क्या हो जाएगी जैसे आज ही closing है 17,000 36 के आसपास की बहुत ही चोटा सा stop loss है 17,000 30 का अगर रेंज में बजाच चल रहा है फिर से दुबारा से रेंज में ही खेलना है तो 17,000 30 के नीचे 10-20 पॉइंट का stop loss लगाई है वहाँ पर जो buy करना चाते है वो buy कर सकते है वह वापसे फिर से 100-500 पॉइंट का अच्छा खासा bounce नीफ्टी में देखने को मिल सकता है बट जब 17,000 वापस तूट जाएगा तो एक जटका फिर से आपको देखने को मिल सकती है अभी बजार selling pressure में बना हुआ इसको देखने का एक और तरीका है जैसे आप normal candle 6 को तो आप देखते ही है मैंने आपसे हमेशा से live sessions में भी कहा है कि please hack and issue candle को एक बार लगा के देख लिया किजिए trend को reconfirm करने के लिए guys mind me trend को reconfirm करने के लिए हम hack and issue को use करते हैं हम बिल्कुल भी hack and issue को trading के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे है क्योंकि valuations है जो calculations है hack and issue के और normal candles की बहुत युदा different है जैसे आगर देखेंगे तो hack and issue candle की अगर trend reconfirm करने के लिए use करें तब भी हमें वापसे trend का selling ही continue दिखाई दे रहा है ठीक है तो अभी भी अगर हम intraday chart के ओपर देखेंगे तो selling ही दिखाई दे रही है अगर daily chart के ओपर देखने की कोशिश करें तो हमको वहाँ पे भी अच्छी खाथी selling ही दिखाई दे रही है selling को hold किया जा रहा है ठीक है volumes को देखा जाए तो volumes बहुत बहुत बेर कह रही है कि बजा 17,000 के 18,000 के असपास से सिर्फ selling ही चल रही है daily chart के ओपर में यहाँ पर कोई reversal का pattern अभी नहीं देखने को मिला है ठीक है तो आपकी आपको बसंद आते हैं यह content आपको पसंद आता है मेरी महनत आती है तो प्लीज मोटिवट करने के लिए like को फ़रूर प्रेस कीजिए subscribe करके चैनल को ताकि सब भी updates आपको टाइम पे मिलते रहे और हां regular updates पाने के लिए Telegram चैनल को जोईन कर लिए जिसका link वीडियो के नीचे दिया हुआ है और अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के best discount broker के साथ अपना account खोले आ जाए जिसमें जिरोदा, angel broking, ptmoney, stocks card, up stocks और भी बहुत सा links मैंने इस वीडियो के description में दे दी हैं तो जहां आप चाहते हैं अपना free demand or trading account खोल सकते हैं और आज ही अपने trading investment की शुरात को कर सकते हैं यहां पे अगर आपको काम करना है तो बहुत दी क्लियर है चोटे-चोटे swap losses होंगे उनको लेना ही पड़ेगा क्योंकि जटके से नीचे की तरफ आएगा क्योंकि जो gap है वो gap बहुत बड़ा है तो यहां प देखते हैं बैंक निफ्टी में क्या है इस बैंक निफ्टी भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया को हिट करती दिखाई दे रही है अगर थोड़ा सा इसी एक हुमा करने की कोशिश करें तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यह एरिया टेस्ट हो रहा है 35,600 के सब्सकी करेक्शन बहुत अच्छे से देखने ही बिल सकती है बैंक निफ्टी 33,500 को पूरे मंत के लिए होल्ड करना होगा अगर बैंक निफ्टी में रिवाइवल आपको देखना है यहाँ पर देखेंगे ट्रेंड रिकन्फर्म करने कोशिश करें तो ट्रेंड सेलिंग का इस जो करेंड बैंक यहाँ बहुत ही इंपॉर्टन एरिया रहेगा 35,500 का अगर 35,500 का एरिया टूट जाता है जो टूटने के संभाने दिखाई देती है 35,500 का एरिया तो हब समझ लीजिए कि this will be a very very sharp fall till 34,000 and till 33,250 level तो आने वाले टाइम में अगर आपको buying करनी भी है आपको bounce play करना है तो 35,500 के stop loss के साथ में आप buy करेंगे 35,720 के उपर में breakout रहेगा intraday करने वालों के लिए और 35,900, 36,000 तक है एक profit booking के level देखने को मिल सकते है तो यहाँ पर एक range जो रहने वाली है उस range को देख लीजिए जो intraday का range रहेगा बेसिकली यह 36,000 का एक psychological barrier है इसको cross करना बहुत ज़री है यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर bank nifty बार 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 इस level को sustain नहीं करी तो अगर 35,500, 30,500 के swap loss के दात में आपने buy करना भी है तो 36,000 का एक उपर में psychological barrier रहेगा जो अभी bank nifty के लिए तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा तो guys I hope आपको यह analysis पसंद आ रहा है अपनी study करने के बाद ही ट्रेड लीजिक है क्योंकि यह मेरी study है मेरी analysis है, मेरी observation है जो आपसे शेयर कर रहा हूँ कितना सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और yes guys, I would request you to follow me on Instagram also Instagram का मेरा handle इस वीडियो के description में दे दिया गया जहां पर मैं आपको daily updates दूँआ Instagram के reals वीडियो के तरू में और YouTube Shorts वीडियो के तरू में आपको mint होसता है, हर थोड़ी दिर में एक update आपके पास आजाए हर थोड़ी दिर में एक update आजाए तो आपके साथ यतरा live हो सकता है, मैं रहने की कोशिश करूआ क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपको एक लंबी वीडियो को बनाके ही दिया जाए, पूरे दिन की 20 मिनिट की वीडियो शूट की जाए वो तो वीडियो आपके सामने आएगी ही आएगी शाम के टाइम में बट छोटी-छोटी वीडियो के मादेम से आपको hints के मादेम से आपको alerts के मादेम से मैं आपके लिए वो content create करता रहा हूँ, तो please channel पर बने रहिए दोस्तों को channel पर लिकाईए, पसंद करते हैं channel को तो please comment कीजिए, like कीजिए, share कीजिए ताक कि channel के साथ-साथ हम और आप दुनों को लोगर सके हैं Thank you so much for motivating me, thank you so much for watching this video Take care, bye-bye, जाहिन